राष्ट्रियस सिख्षा निती 21 सदी के भारत को नई दिशा देने वाली हैं। साथ्यों पिछले तीन दसकों में दुनिया का हर ख्षेत्र बदल गया, हर व्यवस्ता बदल गया। इन तीन दसकों में हमारे जीवन का शायद ही कोई पक्ष हो जो पहले जैसा ही रहा हो। लेकिन वो मार्क जिस पर चलते हुए समाज भविश की तरफ बढ़ता है। हमारी सिक्षा व्यवस्ता वो अब भी पुराने धर्रे पर ही चल रही थी। पुरानी सिक्षा व्यवस्ता को बदलना उतना ही आवशक था जितना किसी खराब हुए ब्लेक बॉर्ड को बदलना आवशक होता है। जैसे हर स्कूल में पीनप बॉर्ड होता है। उसमें तमाम जरूरी कागर स्कूल के जरूरी आदेश बच्चों की बनाई पेंटिंग आदेश आप लोग लगाते रहते। ये बॉर्ड हर कुछ समय में भर भी कुछ समय में भर जाता है। उस पीनप बॉर्ड पर नई क्लास के नई बच्चों की नई पेंटिंग्स लगाने के लिए आपको बडलाव करना ही पड़ता है। नई राष्टिय शिक्षान निती भी नई भारत की नई उमीदों की नई आवश्रक्ताओं की पूर्ती का एक सशक्त माध्यम है। इसके पीछे पिछले चार-पाँच वर्षों की कड़ी महनत है। हर क्षेत्र, हर विद्या, हर भाषा के लोगों ने इस पर दिन रात काम किया है। लेकिन ये काम अभी पूरा नहीं हुआ है। एक प्रकार से कहें तो ये काम की अश्ली शुरुवात हुई है। अब हमें राष्ट्रिय शिक्षानीती को उतने ही प्रभावी तरीके से लागू करना है। और ये काम हम सब मिलकर करेंगे। मैं जानता हूँ, राष्ट्रिय शिक्षानीती का एलान होने के बाद, आप मैंसे बहुत लोगों के मन में कई सवाल आ रहे हैं। ये शिक्षानीती क्या है, ये कैसे अलग है, इसे स्कूल और कॉलेजों की विवस्ता में क्या बढ़लावाएगा, इस शिक्षानीती में एक शिक्षक के लिए क्या है, एक शात्र के लिए क्या है, और सबसे एहम इसे सफलता पुर्वक लागू करने के लिए क्या करना है, क सवाव जायज भी है और जरूरी भी है और इसलिए ही हम सब यहाँ इस कारकम में इखटा हुए हैं ताकि चर्चा कर सके आगे का राष्टा बना सके मुझे बताया गया है कि कल भी दिन भर आप सभी ने इनी बातों पर घंटो मन्थन किया है चर्चा की है टीचर्स खूद अपने हिसाब से लर्निंग मट्रियल तयार करें बच्चे अपना ट्योई मुजियम बनाएं पैरेंट्स को जोडने के लिए स्कूल में कॉम्यूनिटी लाइब्रेरी हो तस्विरों के साल मल्टि लिंग्वल डिक्ष्णेरी हो स्कूल में भी कीचेन गार्डन हो ऐसे कितने ही विश्यों की बात हुई है अनेक नए आइडियां दिये गए हैं मुझे खुशी है कि राष्ट्रिय शिक्षान नीती को लागू करने के इस अभियान में हमारे प्रिंसिपल्स और शिक्षप पूरे उत्सा से हिस्सा ले रहे हैं अभी कुछ दिन पहले शिक्षा मंत्रा लेने भी राष्ट्रिय शिक्षानीती को लागू करने के बारे में देश भरके टीचर से माय गौव पॉर्टल पर उनके सुझाव मांगे थे एक सप्ता के भीतर ही पंद्रा लाग से जादा सुझाव मिले हैं ये सुझाव राष्ट्रिय शिक्षानीती को और जादा प्रभावी तरीके से लागू करने में मदद करेंगे इस विशे में और अधिक जागरुपता लाने के लिए शिक्षा मंत्रा ले अने तरह के कारकम चला रहा है झाल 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 झाल